जय श्री राम दोस्तों, कैसे आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग बढ़िया होंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक amplifier के बारे में, जो कि दोस्तों हमारी Mt 1801 है, जो कि काफ़ी बेस्ट क्वालिटी की आती है, dual channel power amplifier है। दोस्तों इस amplifier की हम आपको डिटेल्स बताएंगे, लोड कैलकुलेशन बताने वाले हैं कि दोस्तों आप इस amplifier पे कितने top, bass, line array, monitor कितने चला सकते हैं। और दोस्तों आपको ये बता दूं, ये हमारी जो amplifier Mt 1801 है, ये amplifier लोग ज़्यादातर bass के लिए ही लेते हैं, क्योंकि दोस्तों इस amplifier से bass हमारा काफ़ी अच्छा चलता है, काफ़ी अच्छा आउटपुट सुनने को मिलता है इस amplifier के द्वारा। तो दोस्तों हम आपको यहाँ पे इस amplifier के बारे में ए टू जेड पूरी जानकारी देने वाले हैं डिटेल्स के साथ, और आपको साथ ही प्राइस भी बताने वाले हैं कि दोस्तों Mt 1801 amplifier का लगभग प्राइस market में क्या पड़ने वाला है। तो दोस्तों वीडियो बहुत ही नॉलेजेबल होने वाली, वीडियो को पूरा ज़रूर देखना। अगर दोस्तों आपके मन में कोई क्वेश्चन हो तो दोस्तों आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों मेरा नाम है शोभित मौर्य और हमारे यूट्यूब चैनल का नाम है Maurya DJ Vlogs. अगर दोस्तों चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये है हमारी amplifier Mt 1801, जो कि आप लोग देख सकते हैं। पहले इस amplifier के दोस्तों फ्रंट लुक की बात कर लेते हैं, कैसा amplifier हमें देखने को मिलता है, क्या क्या स्पेसिफिकेशंस फ्रंट लुक में हमें देखने को मिलती हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपको दो ग्रिल्स देखने को मिल जाती हैं, जो कि इस amplifier के बैक पैनल में हमें दो कूलिंग फैन लगे मिल जाते हैं, जो कि ये हमारा amplifier dual channel में है, जो कि इस जाली के द्वारा गर्म हवा बाहर आ जाती है। Amplifier में कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, आप 8-10 घंटे ईजिली चला सकते हैं लगातार, कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली इस amplifier में। और दोस्तों आपको यहाँ पे दो गेन वॉल्यूम्स देखने को मिल जाते हैं, जो कि दोस्तों दोनों चैनल के अलग-अलग मास्टर वॉल्यूम दिए गए हैं। और इसी के ऊपर आपको Mt 1801 मेंशन किया गया है, जो कि इस amplifier का मॉडल नंबर है। एंड यहाँ पे आपको एक ओरिजिनल का स्टिकर भी देखने को मिल जाता है, जो कि यह हमारे amplifier ओरिजिनल है। और यहाँ पे आपको एक ऑन ऑफ का स्विच भी देखने को मिल जाता है और यहाँ पे कुछ इंडिकेटर बल्ब्स देखने को मिल जाते हैं। चलिए अब दोस्तों बात कर लेते हैं इस amplifier की डिटेल्स की और स्पेसिफिकेशंस के बारे में, क्या-क्या स्पेसिफिकेशन देखने को मिल जाते हैं इस amplifier में। तो दोस्तों इस amplifier की डंपिंग फैक्टर की बात की जाए तो दोस्तों आपको 1200 देखने को मिल जाता है। दोस्तों जो डंपिंग फैक्टर इस amplifier में दिया गया बहुत ही ज़्यादा दिया गया है। हर एक amplifier के मुताबिक इसमें सबसे ज़्यादा amplifier में डंपिंग फैक्टर दिया गया है। अगर आप जायफर की यूज़ करते हैं तो दोस्तों उसमें 1000 दिया होता है, बट इसमें हमें डंपिंग फैक्टर 1200 देखने को मिल जाता है, जो कि एक bass के लिए काफ़ी अच्छा डंपिंग फैक्टर इस amplifier में दिया गया है। इस amplifier के द्वारा अगर आप bass चलाते हैं तो दोस्तों bass वाइब्रेशन पंच काफ़ी अच्छा सुनने को मिलेगा। आप इस amplifier पे 21 इंचेस का bass भी चला सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ईजिली वर्क करेगा।
बहुत ही अच्छी amplifier ये हमारी आती है। और दोस्तों इस amplifier के फ्रिक्वेंसी रिस्पांस की बात की जाए तो दोस्तों आपको इसके अंदर फ्रिक्वेंसी 20 हर्ट्ज से लेके बीस हज़ार हर्ट्ज देखने को मिल जाती है फ्रिक्वेंसी, जो कि फ्रिक्वेंसी भी काफ़ी बेस्ट दी गई है। और इस amplifier के क्लास की बात की जाए तो दोस्तों ये हमारा amplifier क्लास एच का आता है, जो कि काफ़ी बेस्ट क्वालिटी की amplifier है हमारी ये। और इस amplifier के नेट वेट की बात की जाए, ये वज़न में कितना हमें देखने को मिलता है, तो ये दोस्तों हमारा amplifier वज़न में आपको 48 केजी देखने को मिल जाता है। इस amplifier का वज़न जो कि 48 किलो इसका वज़न दिया गया है, काफ़ी हाई वेट में ये हमारी amplifier आती है। और दोस्तों अब बात कर लेते हैं इस amplifier पे आप टॉप कितने चला सकते हैं, bass कितने चला सकते हैं। इससे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं इस amplifier के पावर आउटपुट की कि दोस्तों ये हमारा amplifier कितने ओम में कितना आउटपुट निकाल के देता है। तो दोस्तों ये हमारा amplifier टू ओम में प्रत्येक चैनल में, दो चैनल है, दोनों चैनल में ये हमारा amplifier टू ओम में तैंतीस सौ वाट्स आउटपुट निकाल के देता है आरएमएस में। और फोर ओम पे ये हमारा amplifier प्रत्येक चैनल में चौबीस सौ पचास वाट्स आउटपुट निकाल के देता है, ये भी आरएमएस में आउटपुट निकाल के देता है फोर ओम में चौबीस सौ पचास वाट्स। और ये हमारा amplifier एट ओम में अठारह सौ पचास वाट्स आउटपुट निकाल के देता है आरएमएस में दोनों चैनल में। तो दोस्तों ये हमारा स्टेरियो और मोनो का पावर आउटपुट हो गया। और ब्रिज मोड के बारे में भी हम बताएंगे इस amplifier में आपको ब्रिज मोड में कितना आउटपुट देखने को मिलता है, कितने वाट इसके आप इसमें स्पीकर लगा के चला सकते हैं ब्रिज मोड में। सारी डिटेल्स आगे वीडियो में मिलती रहेगी। पहले अब बात कर लेते हैं इस amplifier के जो स्टोरी और मोनो में पावर दिया गया है two ohm, four ohm, eight ohm, इसमें हम कितने वाट इसके स्पीकर लगा के चला सकते हैं, कितने टॉप चला सकते हैं, bass कितने चला सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हम बात करने वाले हैं पहले टू ओम की। तो दोस्तों ये जो हमारा amplifier है टू ओम में तैंतीस सौ वाट आउटपुट निकाल के देता है प्रत्येक चैनल में। तो दोस्तों हम यहाँ पे एक चैनल पे दो टॉप चलाने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों हमारे जो चारों टॉप हो गए हैं तो दोस्तों इन चारों टॉपों के अंदर हमारे आठ आठ सौ वाट के स्पीकर होने चाहिए और सौ वाट इसका एच एफ होना चाहिए, जो कि एक टॉप हमारा बन जाता है सत्रह सौ वाट इसका। और दोस्तों इम्पीडेंस बन जाता है एक टॉप का फोर ओम। और दोस्तों हम जब दो टॉपों को पैरेलल में कनेक्शंस करते हैं तो दोस्तों ओम जो होता है वो घट जाता है। तो दोस्तों दो टॉपों का जो हमारा इम्पीडेंस होगा वो दोस्तों हमारा टू ओम हो जाएगा। बाकी आपको बता दूं यहाँ पे आपका एक स्पीकर एट ओम का ही होना चाहिए, तभी आप पैरेलल कनेक्शंस करेंगे, तभी दोस्तों हमारे दो टॉपों का इम्पीडेंस टू ओम होगा। और दोस्तों जो दो टॉपों का वाट्स बनेगा वो दोस्तों हमारा चौंतीस सौ वाट्स बनेगा। तो दोस्तों हमारा amplifier टू ओम पे तैंतीस सौ वाट्स आउटपुट निकाल के देता है। तो दोस्तों आप इस amplifier पे टू ओम पे चौंतीस सौ वाट्स लोड दे के चला सकते हैं एक चैनल में, कोई दिक्कत नहीं होगी। आप दोनों चैनल में दो दो टॉप चला सकते हैं, काफ़ी अच्छे रिस्पॉन्स सुनने को मिलेगा। चलिए अब दोस्तों बात कर लेते हैं फोर ओम की। तो दोस्तों ये हमारा amplifier फोर ओम में चौबीस सौ पचास वाट्स आउटपुट निकाल के देता है। तो दोस्तों हम यहाँ पे फोर ओम पे bass के बारे में बात करने वाले हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप डुअल वाला bass चला सकते हैं एक एक चैनल पे।
जो कि दोस्तों हमारे डुअल बेस के अंदर बारह बारह सौ वाट्स के हमारे स्पीकर होने चाहिए दोनों बेसों के अंदर। तो दोस्तों यहाँ पे हमारे डुअल चैनल का जो इम्पीडेंस बनेगा वो फोर ओम बनेगा और जो वाटेज बनेगा वो दोस्तों हमारा चौबीस सौ वाटेज बनेगा। तो दोस्तों आप इजीली एक चैनल पे एक डुअल बेस चला सकते हैं, दूसरे चैनल पे भी आप एक डुअल बेस चला सकते हैं। इस amplifier पे आप दो बेस चला सकते हैं बारह बारह सौ वाट्स के स्पीकर लगा के, जो कि काफ़ी अच्छा आउटपुट सुनने को मिलेगा, क्योंकि दोस्तों ये हमारी amplifier bass के लिए ही बनाई गई है। तो दोस्तों बेस तो गजब का चलेगा ही चलेगा। और दोस्तों इस amplifier पे टॉप भी अच्छे चलेंगे, बेस भी चलेंगे, दोनों अच्छे चलेंगे, आप कोई भी चीज़ चला सकते हैं। और अब बात कर लेते हैं एट ओम की। तो दोस्तों एट ओम में ये हमारा amplifier 1850 वाटेज आउटपुट निकाल के देता है प्रत्येक चैनल में। तो दोस्तों आप यहाँ पे सिंगल वाला बेस चला सकते हैं, क्योंकि दोस्तों एक जो हमारा स्पीकर होता है वो दोस्तों एट ओम का होता है। तो दोस्तों आप यहाँ पे एक सिंगल बेस 1800 वाट्स का या आप 2000 वाट्स का एक बेस चला सकते हैं एक एक चैनल पे, ठीक है। चाहे आप 1800 वाट्स का बेस लगाइए, चाहे दोस्तों आप 2000 वाट्स का भी आप यहाँ पे लगा सकते हैं। 1850 वाट्स हमारा आउटपुट निकाल के amplifier देता है। तो दोस्तों आप यहाँ पे 18 से से 2000 वाट्स तक का एक सिंगल बेस एक एक चैनल पे चला सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छी क्वालिटी भी मिलेगी और हमारा amplifier भी दबने वाला नहीं है। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे स्टीरियो और मोनो के पावर आउटपुट के बारे में बता दिया है, कितने टॉप कितने बेस चला सकते हैं। और अब बात कर लेते हैं ब्रिज मोड के पावर आउटपुट की। तो दोस्तों यहाँ पे ये हमारा amplifier ब्रिज मोड में फोर ओम में अट्ठावन सौ वाट्स आउटपुट निकाल के देता है एक चैनल में। दोस्तों आपको बता दूँ ये जो हमारा ब्रिज मोड होता है ये काफ़ी डेंजर मोड होता है amplifier में। अगर आप नए हैं तो दोस्तों आप इस amplifier को कभी भी ब्रिज मोड पे ना चलाएं। अगर नए बंदे हैं जो नया सेटअप खरीदे हैं तो दोस्तों आप ब्रिज मोड पे ना ही amplifier चलाएं। और दोस्तों जो हमारे पुराने वाले डीजे वाले भाई हैं वो दोस्तों ब्रिज मोड में चला लेते हैं, बट उसी हिसाब से वो स्पीकर भी लगाते हैं वार्डेज के। तो दोस्तों आप लोग ब्रिज मोड में मत चलाइएगा। तो दोस्तों आपको यहाँ पे बता देता हूँ आपके नॉलेज के लिए कि दोस्तों ये हमारे amplifier फोर ओम में ब्रिज मोड में अट्ठावन सौ वाट्स आउटपुट निकाल के देता है और एट ओम में ये हमारा amplifier छियालीस सौ वाट्स आउटपुट निकाल के देता है, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पे हमने बता दिया है। चलिए अब दोस्तों बात कर लेते हैं इस amplifier की प्राइस की। तो दोस्तों इस amplifier का अप्रोक्स प्राइस market में आपको सत्तर हज़ार से लेके बहत्तर हज़ार रुपये में देखने को मिल जाता है इस amplifier का प्राइस। अगर दोस्तों आप इस amplifier को ख़रीदना चाहते हैं तो दोस्तों मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक व्हाट्सअप नंबर दे दूंगा, जो मेरा नहीं है वो दोस्तों आपको एक व्हाट्सअप नंबर दे दूंगा, आप वहां से दोस्तों कांटेक्ट करके ख़रीद सकते हैं amplifier को। बाकी दोस्तों मैं amplifier स्पीकर वगैरह कुछ नहीं बेचता हूं, केवल दोस्तों आपको नॉलेज बता देता हूं, स्पेसिफिकेशन डिटेल्स बता देता हूं। तो दोस्तों अगर आपका कोई क्वेश्चन रह गया हो तो दोस्तों आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें एंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर ले। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और वंदे मातरम।